ग्राम माथनी में सांप से पिछले एक माह से परेशान था किसान परिवार। सर्पमित्र श्रीकांत ने सांप का रेस्क्यू कर दिलाई किसान परिवार को परेशानी से निजात। खबर मुलताई से। मुलताई विधानसभा क्षेत्र अंतर्गत आने वाले ग्राम माथनी में एक किसान परिवार अपने खेत में कोबरा सांप दिखाई देने से पिछले एक माह से परेशान हो रहा था। उन्होंने बताया कि जब भी वह खेत में जाते थे तब उनके सामने जहरीला कोबरा सांप निकल आता था, जिसके चलते उन्होंने खेत भी जाना छोड़ दिया था। आज अचानक उन्हें खेत में जहरीला सांप एक छेद में जाते हुए दिखाई दिया तो उन्होंने तत्काल सर्पमित्र श्रीकांत विश्वकर्मा को इसकी जानकारी दी, जिसके बाद तत्काल सर्पमित्र मौके पर पहुंचे और उन्होंने सांप का सुरक्षित रेस्क्यू कर लिया। श्रीकांत ने बताया कि ग्राम माथनी निवासी मुन्ना डोबारे के खेत में पाँच फीट का जहरीला कोबरा सांप था, जिससे वह पिछले एक महीने से परेशान हो रहे थे, जिसका उन्होंने आज रेस्क्यू कर उसे सुरक्षित जंगल में छोड़ दिया। उन्होंने बताया कि चार से पाँच घंटे उन्हें इस सांप के रेस्क्यू करने में लगे। यह सांप करीब पाँच फुट लंबा था, जो कि बहुत जहरीला होता है, जिसमें न्यूरोटॉक्सिन जहर पाया जाता है, जिसके काटने से इंसान की मौत तक हो सकती है। फिलहाल सांप का रेस्क्यू कर डोबारे परिवार को श्रीकांत ने परेशानी से निजात दिलाई। श्रीकांत ने बताया कि सांप पर्यावरण का अभिन्न अंग है, इसे ना मारे। यदि आपको कहीं सांप दिखाई देता है तो सर्पमित्र को बुलाकर उसका रेस्क्यू करवा सकते हैं।